केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री भागवत कराड ने आज नागपुर में कहा कि केंद्र सरकार की सेवा में नवनियुक्त उम्मीदवारों को अपने ज्ञान को बढ़ावा देने, नई तकनीक का उपयोग, जीवन में अपने अध्ययन के अनुरूप के लिए निरंतर अध्ययन, इस पांच सिद्धांतों पर ध्यान देना चाहिए।
मध्य रेल के अजनी स्थित रेलवे कम्युनिटी हॉल में आज रोजगार मेले के तहत केंद्र सरकार की सेवा में प्रवेश करने वाले दो सौ दस अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र बांटे जाने के दौरान बोल रहे थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के एक साल में दस लाख सरकारी नौकरी देने के संकल्प को पूरा करने के लिए देश भर में पैंतालीस जगहों पर रोजगार मेलों का आयोजन किया गया और इस चौथे रोजगार मेले में इकहत्तर हजार से ज्यादा नवनियुक्त कर्मचारियों को विभिन्न जगहों पर बांटा गया। देश भर में इस कार्यक्रम के तहत केंद्रीय राज्य मंत्री भागवत कराड़ नागपुर में मौजूद थे। इस अवसर पर मुख्य रूप से मध्य रेलवे के नागपुर क्षेत्र के महाप्रबंधक तुषार कांत पांडे, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के नागपुर मंडल के महाप्रबंधक नमिति त्रिपाठी, नागपुर क्षेत्र की पोस्ट मास्टर जनरल शुभा मधाले उपस्थित रही। इस बैठक में सभी ने दूरदृश्य प्रणाली के जरिए प्रधानमंत्री का भाषण सुना। इस अवसर पर नवनियुक्त को संबोधित करते हुए केंद्रीय राज्य मंत्री भागवत कराड़ ने कहा कि भारत दुनिया में सबसे युवा आबादी वाला देश है। केंद्र सरकार नौकरी मांगने वाले हाथ के बजाय नौकरी देने वाले हाथ बनाने पर विशेष ध्यान दे रही है। केंद्र सरकार ने अब तक चार रोजगार के अवसरों का आयोजन किया है।
भारत देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र जी मोदी, इन्हीं के नेतृत्व में पूरे भारत देश में अठारह महीने में दस लाख लोगों को नियुक्ति पत्र देने का डिसीजन हो चुका है। इसीलिए केंद्र सरकार के अलग अलग डिपार्टमेंट जैसे रेलवे हो, पोस्ट हो, हेल्थ हो, डिफेंस हो, यानी हर जगह की जो जो वैकेंसी है वो वैकेंसी डिक्लेयर करते हुए उन लोगों का इंटरव्यू लिया जाता है और जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स है, सिलेक्टेड यूथ है, उनको नियुक्ति पत्र रोजगार मेला के माध्यम से दिया जाता है। माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में ये चौथा रोजगार मेला है। आज पूरे भारत देश में इकहत्तर हज़ार लोगों को आसपास लोगों को नियुक्ति पत्र दिया है। मैं नागपुर आया था और इस नागपुर शहर में railway, post office, income tax, बाद में माइंस और defence, central railway police force, ये अलग अलग क्षेत्र के लोगों को आज नियुक्ति दिया है। मैं मेरे स्पीच में ही बताया कि आप सभी यूथ जिनको आज नियुक्ति पत्र मिला है वो आज़ादी का अमृतकाल का पहला पहला साल है और ये पच्चीस साल देश की सेवा करने वाले हैं और दो हज़ार सैंतालीस में प्रधानमंत्री जी का सपना है कि भारत देश ये विश्व गुरु बनना चाहिए और इसी के लिए हर क्षेत्र में बहुत ही अच्छा काम चल रहा है। तो मैं इन नव युवकों को जिनको नियुक्ति पत्र मिला है उनको बताना चाहूँगा कि आपके लिए केंद्र सरकार के माध्यम से एक पोर्टल भी निकाला है जिसके ट्रेनिंग दिया जा सकती है। और उसी के साथ मैं मेरे स्पीच में बताया, आप नया टेक्नोलॉजी का यूज़ करो, आप नए नए संशोधन जो हो रहे उसी का यूज़ करो, आप किताबें पढ़ते रहो, आप पढ़ाई करो, आपका हेल्थ अच्छा रखो और ये मानवता के लिए, एक देश के लिए, राष्ट्रीयत्व के लिए आपको काम करना है। और आप सभी नसीबवान है कि आप दो हज़ार सैंतालीस तक भारत देश की सेवा में रहने वाले हैं।
इस मौके पर कराड़ ने दर्शकों को केंद्रीय वित्त मंत्रालय द्वारा लागू की जा रही मुद्रा योजना, स्टैंड अप योजना, स्टार्टअप इंडिया जैसे विभिन्न योजनाओं की भी जानकारी दी। उन्होंने यह भी बताया कि मुद्रा योजना के इस वर्ष आठ वर्ष पूरे हो रहे हैं और युवाओं को अपना स्वरोजगार शुरू करने के लिए दस लाख रुपए तक का बिना जमानती ऋण दिया जा रहा है और इस योजना के तहत अब तक उनचालीस करोड़ लोग मुद्रा योजना से लाभान्वित हो चुके हैं और उनसत्तर प्रतिशत वे महिलाएं हैं। भारत सरकार ने प्रोडक्ट लिंक इंसेंटिव यानी पी एल आई यानी प्रोडक्ट बेस्ड इंसेंटिव स्कीम के तहत आयात कम किया है और निर्यात पर जोर दिया है। उन्होंने यह भी कहा कि भारत की अर्थव्यवस्था आज दुनिया में पांचवें स्थान पर पहुंच गई है। मध्य रेलवे के nagpur मंडल के महाप्रबंधक तुषार कांत पांडे ने इस अवसर पर कहा कि मध्य रेलवे ने इस रोजगार मेले के माध्यम से दो हज़ार पाँच सौ बत्तीस उम्मीदवारों को नौकरी दी है और सात हज़ार नई नियुक्ति की योजना चल रही है। nagpur के रोजगार मेले में आज दो सौ दस नियुक्ति पत्र वितरित किए गए, जिसमें रेल विभाग में एक सौ छप्पन, डाक विभाग में पाँच, भारतीय खान विभाग में सत्रह, आयकर विभाग में सोलह, केंद्रीय रिजर्व शामिल है। पुलिस बल में एक, केंद्रीय भूजल बोर्ड में एक, नवोदय विद्यालय समिति में एक, भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्था में एक, इसी तरह स्वास्थ्य विभाग एम्स में एक हज़ार दो सौ दस नियुक्ति पत्र बांटे गए। तुषारकांत पांडे ने बताया कि इन सभी उम्मीदवारों को विभिन्न विभागों में सहायक स्टेशन प्रबंधक, inspector, constable, stenographer, income tax inspector, tax assistant, nurse जैसे विभिन्न पदों पर नियुक्त किया जाएगा। कार्यक्रम में विभिन्न विभाग के अधिकारी, नियुक्ति अभ्यर्थी, उनके परिजन बड़ी संख्या में शामिल हुए। INBCN news के लिए राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।